Hello friends, PBT education YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे hindi के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो जेबीटी और htet prt के एग्ज़ाम के लिए यूज़फुल होंगे। दोस्तों, ये जो क्वेश्चंस हैं ये htet 2021 में जो पीआरटी का htet हुआ था उससे ये क्वेश्चन लिए गए हैं। तो यहाँ पे देखिए आप, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन सी क्रिया कर्म की अपेक्षा रखती है? दोस्तों, कर्म की अपेक्षा जो क्रिया रखती है उसको हम बोलते हैं सकर्मक क्रिया, और जो नहीं रखती उसको बोलते हैं अकर्मक क्रिया। तो अकर्मक और सकर्मक में दोस्तों क्या चीज़ हमें ध्यान रखनी होती है कि जो क्या, यदि क्या का आपको आंसर मिल रहा है तो वो कौन सी होगी, सकर्मक क्रिया होगी। देखिए बोल गए आप, जैसे दौड़ना है, राम दौड़ता है तो क्या दौड़ता है, आपको जवाब नहीं मिलता। हंसना, राम हंसता है, क्या हंसता है, जवाब नहीं मिलता। राम रेंगता है तो क्या रेंगता है, कोई आंसर आपको नहीं मिलता। लेकिन जैसे राम पानी पीता है, क्या पीता है, पानी पीता है, तो पीना में क्या होता है, ये कर्म की अपेक्षा रखती है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस विकल्प के सभी शब्द रात के पर्याय हैं? दोस्तों रात के पर्याय देखिए, निशा रात का पर्याय होता है, बयार नहीं होता। बयार क्या होता है, हवा का पर्याय होता है। शर्वरी, रैन और विभावरी ये सभी रात के पर्यायवाची हैं। क्षमा रात का पर्यायवाची नहीं होता। रजनी होता है, दैत्य भी नहीं होता। और यहाँ पे देखिए राका होता है, रात्रि होती है, तनु इसका पर्यायवाची नहीं होता, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, विलोम शब्द की दृष्टि से संगत विकल्प चुनिए। विलोम शब्द की दृष्टि से संगत विकल्प, यानी कि जो एक दूसरे के विलोम हो। विलास प्रलास गलत है, विहित परहित भी गलत है, विपदा आपदा ये तो वैसे ही पर्याय लग रहे हैं। वैमनस्य सोमनस्य, वैमनस्य का सोमनस्य होता है दोस्तों। यदि वैमनस्य की बात करें, वैमनस्य का मीनिंग क्या होता है, जैसे इसका मीनिंग बीमार भी हो सकता है, बीमार, या फिर इसका मीनिंग हो सकता है वैर या द्वेष, वैर या द्वेष। और इसका एक भी मीनिंग होता है दोस्तों विमन, यानी कि बिना मन के। तो वैमनस्य का जो विपरीतार्थक शब्द होता है वो होता है सोमनस्य। यदि बात करें विलास, विलास का जो विपरीतार्थक शब्द होगा, विलोम होगा, वो क्या होगा, विषाद। विहित का जो विपरीतार्थक शब्द होगा दोस्तों वो क्या होगा, निषेध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस विकल्प के सभी शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं? दोस्तों व्यक्तिवाचक संज्ञाएं पूछा है तो आप देखिए आम, साधना, ऊंचाई, इसमें जो ऊंचाई है ये भाववाचक संज्ञा होती है, साधना भी भाववाचक संज्ञा है। गाय, मूर्खता, चालाकी, चालाकी और मूर्खता दोनों भाववाचक संज्ञा है। राधेश्याम, पन्नालाल, हिमालय, ये तीनों ही क्या है, पेयर है व्यक्तिवाचक संज्ञा का।
ममता बैल लंबाई, लंबाई और ममता, यहाँ पे भाववाचक संज्ञा आ गई, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अर्थ की दृष्टि से, अर्थ की दृष्टि से असंगत मुहावरे का चयन कीजिए। देखिए दोस्तों, आंख का पानी गिर जाना, बेशर्म हो जाना, आंखों पर बिठाना, बहुत आदर सत्कार करना, आंख का काजल चुराना, सफाई से चुराना, ये तीनों ही मुहावरे राइट है। अगर हम बात करें अरमान निकालना, अपनी ही बात करते रहना, ये गलत है, जबकि अरमान निकालना इसका जो अर्थ होना चाहिए वो क्या होता है? दिल की ख्वाहिश पूरी करना, यानी कि अपनी ख्वाहिश पूरी कर लेना, वो क्या होता है? अरमान निकालना, यानी कि अरमान निकाले हैं ख्वाहिश पूरी करके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैं चुप नहीं बैठ सकती उक्त वाक्य भाववाच्य में होगा। भाववाच्य बताना है आपको, मैं चुप नहीं बैठ सकती, ये जो है ये कृतवाच्य है दोस्तों, कृतवाच्य। वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, कृतवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। मैं चुप नहीं बैठ सकती ये कृतवाच्य है। मेरे द्वारा चुप नहीं बैठा जाता ये कर्मवाच्य है, जबकि मुझसे चुप नहीं बैठा जाता ये भाववाच्य है। एक चीज़ आप ध्यान रखेंगे, भाववाच्य में से जो है ये, ये जो सर्वनाम होता है तो या फिर संज्ञा, यहाँ पे जो भी आएगा संज्ञा है सर्वनाम आएगा, जो यानी कि जो कर्ता होता है उसके साथ से लगता है और उसी से पहचान होती है भाववाचक, भाववाच्य की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द गुण स्वर संधि का उदाहरण है? गुण स्वर संधि, देखिए यहाँ पे दोस्तों हिमोपल, हिमोपल जो होता है ये राइट आंसर है गुण स्वर संधि का। स्वर संधि पांच प्रकार की होती है, कौन कौन सी होती है दोस्तों? दीर्घ, दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि। अगर आपको संधि में कोई दिक्कत है तो चैनल पे संधि की एक वीडियो है दोस्तों, वो आप देख सकते हैं, वेरी यूजफुल होगी आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस समस्त पद का विग्रह अनुचित है? निरामिष, आमिष से रहित, दोस्तों ये राइट है। अतीन्द्रिय, इंद्रियों के अनुभव से परे, ये भी राइट है। अत्यावश्यक, आवश्यकता से परे, ये गलत है। अत्यावश्यक होता है बहुत ही आवश्यक। प्रत्याशा, आशा के बदले की गई आशा, ये भी राइट है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि इसका समस्त पद का विग्रह अनुचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस विकल्प का शब्द अव उपसर्ग से निर्मित नहीं है? अव उपसर्ग, अवाप्य में अव उपसर्ग है, अवेक्षण में है, अवधूत में है, जबकि अवधि में अव उपसर्ग यूज नहीं हुआ है दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस विकल्प में तद्भव शब्द प्रयुक्त हुआ है? तद्भव, तत्सम तद्भव दोस्तों, तद्भव जो होता है जिनका हम डेली यूज ज़्यादा करते हैं वो तद्भव होते हैं, जबकि तत्सम जो है वो एक प्रकार से संस्कृत भाषा के शब्द हैं। देखिए ताम्र, उनकी पहचान भी हो सकती है, जैसे ताम्र, इसके जो र लगा है इसके पैरों में, इससे क्या होते हैं, लगभग जितने भी शब्द होते हैं जिनके पैरों में र होता है वो सारे तत्सम होते हैं, इसलिए ताम्र जो है वो तद्भव शब्द नहीं है। भोरा, भोरा दोस्तों, भोरा तद्भव शब्द है, तत्सम शब्द नहीं है। ज्येष्ठ तत्सम है, इसका जो तद्भव बनेगा वो जेठ बनेगा। श्रावण ये तत्सम है, इसका जो तद्भव बनेगा वो सावन बनेगा। ताम्र का तांबा बनता है, जबकि भोरा जो है ये तद्भव है, इसका यदि आप तत्सम शब्द लिखें तो क्या होता है, भ्रमर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस विकल्प में दंत्य वर्ण प्रयुक्त हुए हैं? दंत्य, दंत्य दोस्तों यदि आप देखें जो वर्णमाला होती है उसमें दंत्य वाले कौन से होते हैं? जो क वर्ग होता है वो आपको पता है कि क ख ये कंठ वाले होते हैं। इसके बाद च वाले, च वाले जो, जो होते हैं दोस्तों वो तालु होते हैं। ट वाले जो होते हैं दोस्तों, ट वाले ये मूर्धन्य होते हैं। त वाले जो होते हैं वो दंत्य होते हैं। अभी देखिए त वाले दंत्य होते हैं, यानी कि जो त की लाइन में होगा वो यदि हमें इसमें से मिल जाए तो हमारा आंसर राइट हो जाएगा। अभी त जो लाइन होती है वो क्या होती है, त थ द ध और न, यानी कि न कहाँ पे है, यहाँ पे। इसके अलावा देखिए ज य श में त वर्ग का कोई भी वर्ण नहीं है, इसमें न है, इसमें कोई भी वर्ण नहीं है, इसमें कोई भी वर्ण नहीं है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। अभी आप सोचोगे कि ये नहीं है, यानी कि अगर न आपको मिल रहा है तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, बाकियों में तो एक भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चोर की दाढ़ी में तिनका लोकोक्ति का उचित भावार्थ चुनिए। दोस्तों चोर की दाढ़ी में तिनका का मतलब क्या होता है, देखिए कि अपराधी सदैव शंकित रहता है, जिसने अपराध किया होता है ना वही सोचता है कि कहीं मेरा नाम ना आ जाए, कहीं मैं पकड़ा ना जाऊं, तो चोर की दाढ़ी में तिनका का मतलब ये होता है, बाकी नहीं होते। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सा विशेषण शब्द भाववाचक संज्ञा से निर्मित है? यानी कि भाववाचक संज्ञा के आ, में चेंज करके जो बनाया गया है वो विशेषण शब्द पूछा गया है। नागरिक दोस्तों नगर से नागरिक बना है, चलता, चलना से यानी कि क्रिया से बना है। ऊंचा, ऊंचा जो दोस्तों क्या होता है, ऊंचा से ऊंचाई बन सकता है, ऊंचाई अपने आप में भाववाचक है इसलिए ये नहीं होगा। प्यारा, प्यार से प्यारा बना है, प्यार जो है वो अपने आप में क्या है, भाववाचक संज्ञा है और इससे प्यारा बना है जो कि विशेषण है, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस विकल्प में मिश्र वाक्य का प्रयोग नहीं हुआ है? दोस्तों ये बताना है कि मिश्र वाक्य का प्रयोग किस विकल्प में नहीं हुआ है। तो देखिए, वह थोड़ी देर बाद तुरंत लौट गया, मैं चाहता हूँ कि आप यहीं रहे, जब मैं स्टेशन पहुँचा तभी ट्रेन आई, जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए। तो राइट आंसर क्या होगा, जो फर्स्ट वाला है उसमें मिश्र वाक्य का प्रयोग नहीं है, क्योंकि जो ये वह थोड़ी देर बाद तुरंत लौट गया, ये जो है ये मिश्र वाक्य की पहचान नहीं होती, जबकि की, जब, जिन, इनसे जो मिश्र वाक्य बनता है ये इसमें यूज होते हैं, इसलिए राइट आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द कृत प्रत्यय के योग से निर्मित नहीं है? दोस्तों इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि कृत प्रत्यय होता क्या है। कृत प्रत्यय क्या होता है, क्रिया या धातु के बाद जो शब्द लगाए जाते हैं उनको कृत प्रत्यय बोलते हैं। जैसे कमाई, पढ़ाई और लड़ाई। इसमें क्या है, कमाना से कमाना क्या है, क्रिया है, कमाना से कमाई बन गया, पढ़ना से पढ़ाई बन गया, लड़ना से लड़ाई बन गया। अब ये तीनों ही क्रिया से बने हुए हैं, क्रिया से, इसलिए ये तीनों क्या है, कृत प्रत्यय के योग से निर्मित है, जबकि चतुराई क्या है, कृत प्रत्यय से नहीं बना, ये चतुर यानी कि भाववाचक संज्ञा से बना हुआ है, इसलिए इसमें जो वो क्रिया का यूज़ नहीं हुआ, इसलिए ये राइट आंसर क्या होगा, फोर्थ होगा। तो दोस्तों ये थी, ये थे hindi के क्वेश्चंस। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप PPT education, PPT education channel पे विजिट कर सकते हो। Telegram पे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज के लिए आप पीपीटी एजुकेशन यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं यदि आपको और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चाहिए तो आपका रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा। और बताएं कि वीडियो कैसी थी। Thank you.